हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त, आपका साथी रविंद्र, और आज हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। आपने सोशल मीडिया पर ऐसी वीडियो बहुत ही ज़्यादा देखी होगी जिसमें पुलिस का अभद्र व्यवहार, पुलिस के द्वारा गाली गलौज की जाती है या पुलिस के द्वारा मारपीट की जाती है। आखिर किस अधिकार के तहत ये मारपीट की जाती है या किस कर्तव्य के तहत ये मारपीट की जाती है, आखिर इस मारपीट करने का कारण क्या है? सबसे पहली बात तो ये है कि किसी भी अपराध में या किसी भी मोटर व्हीकल एक्ट के किसी भी नियम के उल्लंघन में ये प्रावधान नहीं किया गया है कि सामने वाले शख्स के साथ मारपीट की जाए। उसके बाद में यदि कोई पुलिस अधिकारी आपके साथ मारपीट करता है या आपके सामने किसी के साथ मारपीट करता है तो आपका पहला दायित्व आखिर क्या होता है, इसी के ऊपर आज हम चर्चा करने वाले हैं और उस पुलिस अधिकारी के खिलाफ आप किस प्रकार से एक्शन ले सकते हैं, आज उसी के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। तो आज सबसे पहले हम जानते हैं कि आपके सामने या आप ही के खिलाफ यदि किसी पुलिस अधिकारी द्वारा गाली गलौज की जाती है, मारपीट की जाती है या आपके साथ अभद्र व्यवहार किया जाता है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है? आपका जो सबसे पहला दायित्व होना चाहिए, जो सबसे पहला कर्तव्य होना चाहिए, जो आपकी नॉलेज में जो ये बात होनी चाहिए, ये बात है आपको उससे उलझना नहीं है। यदि आप उससे उलझेंगे या आप उससे उलझेंगे, आप भी उसे दो बात सुनाएंगे या जैसा व्यवहार उसने आपके साथ किया, यदि आप भी उसी से पुलिस अधिकारी के साथ ऐसा ही व्यवहार करने के लिए उत-, उतावलेपन से उसके साथ वैसा ही व्यवहार करने के लिए उत्सुक होते हैं, तो पुलिस अधिकारी आपको आईपीसी की धारा तीन सौ तिरपन के तहत, जिसमें एक लोक सेवक को जो अपने कर्तव्य, अपने कर्तव्य के ऊपर कोई कार्य कर रहा है या अपने कर्तव्य का निर्वहन कर रहा है, उसे डराने के ऊपर ये धारा लागू होती है, तो वो इसके तहत आपको तुरंत अरेस्ट कर सकता है या आपकी गिरफ्तारी भी जायज़ हो सकती है। इसलिए सबसे पहली बात आपके माइंड में, आपकी नॉलेज में यही रहना चाहिए कि आप पुलिस अधिकारी से उलझे नहीं। आप सबसे पहले तो अपनी वीडियो रिकॉर्डिंग चालू कीजिए या आपकी नॉलेज में आसपास के जो परिस्थितियां हैं, आपको जो देखने वाले लोग हैं, ऑब्वियसली बात है कि जब भी कोई ऐसी वारदात होती है तो देखने वाले और वीडियो बनाने वाले आखिर बहुत हैं। तो इसमें देख लीजिए कोई वीडियो बना रहा है या आपका कोई साथी वीडियो बना रहा है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो आप पुलिस अधिकारी को पहले तो शांति से समझाइए, उन्हें उनके कर्तव्य याद दिलाइए।
और प्रेम से बात कीजिए कि सर आपके द्वारा किया गया ये कार्य पूर्ण पूर्णतः इनलीगल है, बल्कि गलत है। और यदि उसके द्वारा नहीं माना जाता तो आप ना तो किसी गलत शब्दों का प्रयोग करेंगे और ना ही मारपीट करने के लिए उतावले होंगे। आप उसके खिलाफ लीगल एक्शन लेंगे और वो लीगल एक्शन आप कैसे लेंगे उसके लिए बताऊंगा मैं। बने रहिए वीडियो के आखिरी तक, जिसमें आज हम चर्चा करेंगे कि पुलिस अधिकारी के अभद्र व्यवहार के ऊपर आप किस तरह लीगल एक्शन ले सकते हैं। तो सबसे पहली बात, यदि पुलिस अधिकारी ने आपके साथ अभद्र व्यवहार किया है तो आप कहाँ जाएंगे? पुलिस थाने में एफआईआर करवाने। आप एफआईआर करवाने जाते हैं और आपकी एफआईआर नहीं की जाती तो अब अब क्या करेंगे आप? इसका भी सुझाव है, यदि आप एफआईआर एफआईआर करवाने के लिए जाते हैं और आपकी एफआईआर नहीं की जाती तो आप संबंधित एसपी से संपर्क करेंगे। जो एसपी महोदय होते हैं उनके पास जाकर आप अपनी एफआईआर को भी दर्ज करवा सकते हैं। यदि आप ऐसा नहीं करना चाहते या ऐसा करने पर भी आपको कोई प्रक्रिया नज़र नहीं आती तो आप सीधा कोर्ट चले जाइएगा। और जब आप कोर्ट जाते हैं तो एक वकील के माध्यम से आप कोर्ट में जाकर शिकायत कीजिए, जिसमें आपको आईपीसी की धारा 504 के तहत आपको शिकायत दर्ज करवानी है। और साथ के साथ ये भी बताना है कि यदि आपके साथ पुलिस अधिकारी द्वारा या किसी आरटीओ के ऑफिसर द्वारा या किसी भी ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर द्वारा आपके साथ मारपीट की गई है तो आप आईपीसी की धारा 323 का भी उसमें 323 को भी उसमें दर्ज करवाएंगे उसके विरुद्ध। ऊपर से एक तरह से ये भी देखते हैं कि यदि पुलिस अधिकारी ने अपने कर्तव्य से हटकर कोई कार्य किया है, और ऑब्वियसली बात है यदि ऐसा ही कोई वारदात होती है तो पुलिस अधिकारी ने अपने कर्तव्य से हटकर ही कार्य किया है तो आईपीसी की धारा एक सौ छियासठ और आईपीसी की धारा एक सौ छियासठ ए ये भी प्रवर्तन में आ जाती है। तो किसी वकील के माध्यम से आप कोर्ट में जाकर शिकायत दर्ज करवाइए और इन धाराओं का सहयोग लीजिए, इन धाराओं को उस पुलिस अधिकारी के ऊपर लगाइए ताकि पुलिस अधिकारी, और इसमें दो साल तक की सज़ा का प्रावधान है। यदि आप पुलिस अधिकारी के खिलाफ इस प्रकार से एक्शन लेते हैं तो वह पुलिस अधिकारी अपने जीवन में एक गांठ बांध लेता है कि उसे अपने कर्तव्य से हटकर कोई कार्य नहीं करना है, और जितनी भी ड्यूटी उस पुलिस अधिकारी की बची होती है उसको एक सबक मिल जाता है और वो अपनी ड्यूटी को, जो अपना कर्तव्य है उसका निर्वहन बड़ी शांति से और अपने कर्तव्य के पद पर रहते हुए करता है। यदि आपके साथ मारपीट की जाती है और मारपीट की जाती है और आप शांति से बैठ जाते हैं तो उसमें एक बहुत ही बड़ी बात है।
इसी के साथ हम एक टॉपिक के ऊपर और चर्चा करते हैं कि जब भी आपके साथ मारपीट की जाती है तो आप शांति से उसे सहन कर लेते हैं। किसी भी प्रकार की प्रक्रिया करने के लिए ना तो आपके मन में कोई विचार आता है और ना ही आप प्रयास कर प्रयास करने का प्रयत्न करते हैं। तो ये क्या है? ये आपके अंदर का डर, जिसे एक तरह से आपके अंदर का डर ही कहा जाएगा। और इसमें यदि आप आपके अधिकारों को नहीं जानेंगे तो आपके अधिकारों को जानने के लिए आखिर आएगा कौन? मैं आपसे सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा, और मेरे कहना आपको चाहे किसी भी परिस्थिति में आपके साथ कैसा भी व्यवहार हो, एक्शन लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आज आपके साथ गाली गलौज होती है, कल आपके साथ मारपीट भी होगी। क्यों? क्योंकि जो आपके साथ गाली गलौज करता है उसे आप इस बात का विश्वास दिला देते हैं कि आप किसी प्रकार का एक्शन नहीं लेंगे, तो वो अगला, अगले दिन या आए दिन आपके साथ मारपीट अवश्य करेगा। इसीलिए अपने अधिकारों को समझने की ज़रूरत है और तुरंत प्रभाव से एक्शन लेने की ज़रूरत है। कानून किसके लिए बनाया गया है? ये कानून आपके लिए बनाया गया है। इसे जानो, जानने का प्रयास करो, क्योंकि ये कानून आपके लिए सुरक्षा के लिए, आपकी आत्मरक्षा के लिए। कानून एक किताबों में दर्ज करने के लिए या किताबों के पन्ने भरने के लिए नहीं बनाया गया। ये कानून आपको आपके अधिकार दिलाने के लिए बनाया गया है, आपकी सुरक्षा के लिए, आपके परिवार की सुरक्षा के लिए बनाया गया है। इस कानून को जानिए, जानने का प्रयास कीजिए। यदि आप जुडिशरी से संबंध नहीं रखते हैं, आप एक आम नागरिक हैं या आपके परिवार में कोई एडवोकेट नहीं है या कोई जुडिशियल डिपार्टमेंट से रिलेटिव नहीं है, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो कीजिए, जिसमें आप, आप यूट्यूब चैनल को फॉलो कीजिए, हमें फॉलो कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको पूरी नॉलेज मिल सके और आप अपने वकील स्वयं बन सके। दीजिए मुझे इजाज़त, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।